दोस्तों अगर आप भी Rohit शर्मा को एक महान कप्तान मानते हैं तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। दोस्तों भारत और न्यूजीलैंड के बीच तीसरा और आखिरी एक दिवसीय मुकाबला बस कुछ ही देर में शुरू होने वाला है, जहां कप्तान Rohit शर्मा टॉस जीतकर बल्लेबाजी करने का फैसला कर सकते हैं। तो आखिरकार तीसरा और आखिरी वनडे मैच कब और कहां खेला जा रहा है, क्या है इसकी टाइमिंग और किस मास्टर प्लान के साथ उतरेंगे भारतीय कप्तान Rohit शर्मा, दिखाएंगे उसका पूरा वीडियो। लेकिन उससे पहले आपको क्या लगता है, Rohit शर्मा, विराट कोहली और महेंद्र सिंह धोनी में से बेहतरीन कप्तान कौन है, हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। दोस्तों पिछले कुछ वक्त से टीम इंडिया लगातार अच्छा खेल रही है। बांग्लादेश के खिलाफ वनडे सीरीज की हार के बाद से ही भारत ने एक बार भी पीछे मुड़कर नहीं देखा। बांग्लादेश को टेस्ट सीरीज में हराने के बाद टीम इंडिया ने श्रीलंका के खिलाफ एक दिवसीय श्रृंखला को तीन शून्य से अपने नाम किया, जहां कप्तान Rohit और विराट कोहली के साथ साथ शुभमन गिल लाजवाब खेल दिखाते हुए दिखे। इसके बाद बारी थी न्यूजीलैंड की। सबका मानना था कि वनडे की number one team New Zealand team India को कड़ी टक्कर देगी। इसके लिए भारतीय टीम ने जबरदस्त तैयारी की और उसका नतीजा साफ देखने को मैदान में मिल रहा था। Rohit शर्मा की अगुवाई में पहले वनडे में शुभमन गिल ने इतिहास रचते हुए दोहरा शतक ठोक दिया और भारत को जीत दिलाई। इसके बाद बारी थी दूसरे मुकाबले की, जीतकर सीरीज पर कब्जा करने का। ये भी टीम इंडिया ने जबरदस्त खेल दिखाया और न्यूजीलैंड को एक सौ आठ रनों पर रुकते हुए आठ विकेट से जीत हासिल कर लिया। बारी है तीसरे वनडे की, जहां Rohit एंड कंपनी आखिरी मुकाबला भी जीतकर सीरीज को तीन शून्य से अपने नाम करना चाहेगी। हालांकि पहले दोनों मुकाबले में हार के बाद न्यूजीलैंड भी कोई कसर नहीं छोड़ना चाहेगा। ऐसे में मुकाबला बेहद ही हाई वोल्टेज होने वाला है। सीरीज का तीसरा और आखिरी मुकाबला चौबीस जनवरी को खेला जाएगा। यह मुकाबला इंदौर के होलकर स्टेडियम में खेला जाएगा और यह मैच भी भारतीय समय अनुसार दोपहर डेढ़ बजे से शुरू होगा, जिसका मजा आप स्टार स्पोर्ट्स के चैनल पर हिंदी और इंग्लिश कमेंट्री के साथ उठा सकते हैं। साथ ही साथ आप इसे डिज्नी प्लस हॉटस्टार पर भी लाइव स्ट्रीम कर सकते हैं। आपको बता दें, न्यूजीलैंड के खिलाफ इक्कीस जनवरी को रायपुर में टीम इंडिया सीरीज का दूसरा मुकाबला खेलने उतरेगी, जहां Rohit एंड कंपनी जीत हासिल कर सीरीज अपनी गिरफ्त में करना चाहेगी। लेकिन पहले मैच की गलतियों से भारतीय टीम को सीख लेना होगा। एक नए मुकाबले में अलग रणनीति और शायद एक नई टीम के साथ भारतीय कप्तान भी उतरने का फैसला कर सकते हैं, जिसके चलते इंडियन टीम कम से कम दो बड़े बदलावों के साथ मैदान पर उतर सकती है। जिसके बाद स्पिन टू विन की योजना से टीम इंडिया करेगी कीवियों पर प्रहार और साथ ही साथ जम्मू एक्सप्रेस के नाम से मशहूर रफ्तार के सौदागर उमरान मलिक भी अपनी आग उगलती गेंदबाजी से करेंगे विरोधियों पर वार। आपको बता दें, ब्लैक कैप्स से सीरीज जीतने के लिए भारतीय टीम एक बार फिर Rohit और शुभमन गिल की ओपनिंग जोड़ी के साथ मोर्चा संभालते नजर आएगी। गिल लगातार अपनी स्टाइलिश बल्लेबाजी से सभी को इंप्रेस कर रहे हैं और मैच दर मैच सबका दिल जीत रहे हैं। दूसरे मुकाबले में Rohit शर्मा ने भी दमदार खेल दिखाया था, जहां उन्होंने ताबड़तोड़ बल्लेबाजी करते हुए अर्धशतक लगाया। अपनी पारी में उन्होंने सात चौके और दो छक्के भी लगाए। अब उनसे सबको शतक की दरकार थी, जहां तीसरे और आखिरी मुकाबले में वो शतक के इंतजार को भी खत्म करना चाहेंगे। वहीं विराट कोहली भी पिछले मुकाबले में कोई खास कमाल नहीं कर सके।
ऐसे में किंग कोहली के बल्ले से फैंस एक विराट पारी की उम्मीद लगाएंगे, जबकि केएल राहुल की गैर हाजिरी में विकेट कीपिंग का जिम्मा संभाल रहे ishankishan को भी बतौर बल्लेबाज मिडल ऑर्डर की पोजीशन पर अपनी मुहर लगानी होगी और SuryakumarYadav को टीम में अपना स्थान पक्का करने का एक और मौका दिया जाएगा। अभी तक टी ट्वेंटी के करिश्मे को ये तीन सौ साठ डिग्री बल्लेबाज वनडे क्रिकेट में दोहराने में नाकाम रहा है। ऐसे में स्काई के लिए ये बड़ा मुकाबला रहेगा। वहीं उपकप्तान और ऑलराउंडर हार्दिक पांड्या से एक बेहतर प्रदर्शन की उम्मीद की जाएगी। बतौर गेंदबाज हार्दिक के लिए पहला वनडे बुरे सपने की तरह गुजरा, लेकिन दूसरे मुकाबले में उन्होंने जबरदस्त वापसी करते हुए दो सफलताएं अपने नाम की और बताया कि हार्दिक क्यों बेहतरीन ऑलराउंडर है और वैसा ही प्रदर्शन आखिरी मुकाबले में भी वो करना चाहेंगे। उधर वॉशिंगटन सुंदर का गेंद और बल्ले दोनों से फ्लॉप होने के कारण टीम में उनकी जगह पर सवाल खड़ा हो गया है। ऐसे में उनकी जगह लेग स्पिनर यूजी चहल को शामिल किया जा सकता है। इससे इस टीम में कुलचा की जोड़ी को भी आजमाया जा सकता है। दोनों छोर से कुलदीप और चहल की फिरकी न्यूजीलैंड की बल्लेबाजी के लिए बड़ी मुसीबत खड़ी कर सकती है, जबकि सातवें नंबर पर टीम में शार्दुल ठाकुर की जगह रफ्तार के सौदागर उमरान मलिक को टीम में लाया जा सकता है, जिसको लाजवाब प्रदर्शन करने के बावजूद बाहर बिठाया गया। उधर तेज गेंदबाजी में मोहम्मद सिराज स्ट्राइक गेंदबाज की भूमिका निभाएंगे और पिछले मुकाबले में घातक गेंदबाजी करने वाले मोहम्मद शमी भी अब फॉर्म में वापसी कर चुके हैं और इसी फॉर्म को ये गेंदबाज तीसरे मुकाबले में भी बरकरार रखना चाहेगा। आपको बता दें, मोहम्मद शमी ने दूसरे मुकाबले में घातक गेंदबाजी करते हुए तीन सफलताएं हासिल की। वहीं भारतीय सरजमी पर ही पचास विकेट लेने वाले वो कारनामा करने वाले खिलाड़ी भी बन गए हैं। दोस्तों, भारतीय टीम के Rohit शर्मा ये प्लेइंग इलेवन बहुत ही घातक नजर आ रही है, जिसमें बल्लेबाजी गेंदबाजी के साथ साथ हर डिपार्टमेंट में गहराई नजर आ रही है। आपको बता दें, इस वक्त टीम इंडिया न सिर्फ बल्लेबाजी गेंदबाजी बल्कि फील्डिंग में भी बेहतरीन करती हुई दिखाई दे रही है। हमारी टीम का बेंच स्ट्रेंथ भी काफी मजबूत है। अब तीसरे मुकाबले में यह देखना काफी दिलचस्प होगा कि मौका मिलने के बाद उमरान मलिक कैसा खेल दिखाते हैं। वहीं SuryakumarYadav पर भी सबकी नजरें होंगी, जहां वो अब तक बल्ले से कुछ खास जौहर नहीं दिखा पाए हैं। जिस तरीके से सूर्य तीन सौ साठ डिग्री बल्लेबाजी करते हैं, फैंस को आखिरी मुकाबले में उनसे वैसी ही उम्मीद होगी। तो दोस्तों, आपको क्या लगता है, भारत और न्यूजीलैंड के बीच होने वाले तीसरे और आखिरी एक दिवसीय मुकाबले में Rohit शर्मा और विराट कोहली में से कौन सा बल्लेबाज शतक लगाएगा? अपनी राय नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर दें और ऐसी शानदार खबरों के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद।